नगर निगम ने पहले अपनी छत्रचाया में अवेद निर्मान करताओं को पनहा दी निगम के कतित अधिकारियों और सम्बंदित पार्शदों ने अवेद निर्मान के पेटे चम कर वसूली भी के लेकिन अब जब अचमिर को स्मास सिटी बनाने का वक्त आया और सरकार की और से ऐसे अवेद निर्मानों पर कारभाई के आदेश आये तो मजबूरन उनी निगम अधिकारियों को अब ऐसे निर्मानों को सीज करने की कारभाई करनी पड़ रही है पिछले कुछ दिनों से नगर निगम के अधिकारी शहर के अलग-अलग इलाकों में चुन चुन कर ऐसे निर्मानों को सीज कर रहे हैं चिनके बंते वक्त या अधिकारी कुम्ब करनी नीन में थे या यो कहें कि चांदी की चमक से इनके हाथ बंदे थे रोजाना हो रही इस तरह की कारभाईयों से परेशान व्यापारी वर्ग का सबर तूटा और उन्होंने एक जो ठोकर निगम के खिलाफ अपनी आवास बुलंद करते वे मंगलवार को गान्दी भवन से जिला कलेक्टर तक विशाल जुलूस निकालकर निगम की कारभाई का विरोध करते वे जिला कलेक्टर को मुख्यमंद्री वसंधरा राजे के नाम ग्यापन सौपा और निगम पर नकेल कसने की मांगे वियापारियों ने जुलूस के बीच निगम अधिकारियों के नाम ले लेका नारे बाजी की और आक्रोष का प्रदर्शन भी किया श्री अजमेर व्यापारिक महासंग के अध्यक्ष मौनलाल शर्मा ने बताया कि निगम हट धर्मिता दिखाते हुए अवेद निर्मान के नाम पर नोटिस दे रहा है सीज कर रहा है और बिजली कनेक्शन भी काट रहा है नगर निगम 490 अवेद व्यलसाइक निर्मानों की सूचना दे कर गुम्रा कर रहा है जबकि इनकी संक्य हजारों में है इन सभी निर्मानों को करवाने में प्रत्यक्ष और परोख्ष रूप से नगर के अधिकारी कर्मचारियों की भुमी का रही है अवेद निर्मान होते बक्त निगम ने कारवाई क्यों नहीं की इससे निगम की भुमी का संदिक्द है निगम अपने ही अधिकारी कर्मचारी को बचाने के लिए कारवाई कर रहा है व्यापारियों ने मांग की है कि अवे निर्मान के क्षित्र में आने वाले अधिकारे और कर्मचारियों के जिम्मदारी निर्थारित करते वे सूची सारजने की जाए चुपचाप आँचे बंद करके बैठ खेर बन गई अब उसको बजाए नियमित नियमन करने के उनको नोटिस दिये जा रहे हैं बिजली पानी काटने की दमकी दी जा रही है किसी प्रकार की व्यापारी के साथ कोई जाती हुई तो अंस्तो गत्वा अजमेर बंद के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है